अभी मेरे पास है jio f320b और इसके अंदर कस्टमर का कहना है जो ये है चार्जिंग जो जियो फ़ोन का जो f320b है इसका अंदर कुछ charging not storage दिखा रहा है, मतलब चार्जिंग तो शो कर रहा है तो इसका अंदर जो चार्जिंग जो store नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले इसको चेक कर लेते हैं चार्जिंग हो रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले मैं इसको करते हो कनेक्ट जो चार्जर से, और चार्जर कनेक्ट करने के बाद ही आप देख सकते हो इसका जो चार्जिंग का जो जितने जो लोगो है लोगो आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों ये कस्टमर का कहना है टाइम टू टाइम दे रहा है, लेकिन दोस्तों इसका चार्जिंग फुल या चार्जिंग स्टोरेज नहीं दिखा रहा है। तो इसका जो प्रॉब्लम क्या है और एक्चुअली कैसे कहाँ से प्रॉब्लम आता है, इसका कैसे सोल्यूशन है, तो मैं इस वीडियो के अंदर आप लोगों को फुल एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो ऑब्वियसली इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो भाई जब भी आपको ऐसी जियो फ़ोन की ऐसी प्रॉब्लम आए, इस पर्टिकुलर जो f320b इसका अंदर अगर ऐसी प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, आप मॉडल नंबर भी देख सकते हो। तो आपको कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। ये जो प्रॉब्लम आते हैं कब आते हैं, सबसे पहले ये बात है, ये जो प्रॉब्लम आते हैं कब आते हैं दोस्तों। जब भी आप कोई भी चार्जिंग solution करना चाहते हो, तो जब भी आप कोई चार्जिंग solution करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको मान लीजिए जो आपको चार्जिंग कनेक्टर है सीसी है, तो सबसे पहले आपको क्या, सबसे प्लस फाइव में आपको क्या, आपको जो माइनस ग्राउंड आपको देखने को मिलेंगे ये नंबर फाइव में, और फोर में आपका जो आईडी लाइन है, ये आईडी लाइन, और ये है डाटा माइनस और ये डाटा प्लस और ये प्लस। तो गाइस एक दो तीन चार पाँच, आप ऐसे पांच लाइन देख सकते हो। जियो फ़ोन के अंदर भी ऐसे ही आपको फाइव पिन का कनेक्टर देखने को मिलेंगे। तो इसका जो प्रॉब्लम है, ये जो डाटा लाइन जो आते हैं डाटा माइनस डाटा प्लस, इसका अंदर जो कपलर कॉयल से होके ये जो सेंसिंग करता है सीपीयू, तो सीपीयू जब सेंसिंग करता है तो ये लाइन पे अगर आप दिक्कत आते हैं तो चार्ज तो शो कर रहा है, लेकिन दोस्तों शो शो करेंगे, लेकिन दोस्तों आपका क्या होगा, आपको चार्ज जो सीपीयू का जो सी जो सिग्नल है, जो इसका जो डाटा है, मतलब जो डाटा सिग्नल है उसको आप store नहीं करेंगे, तो इसीलिए आपका ये फॉल, ये जो आपका ये फॉल्स चार्जिंग ये आपको देखने को मिलेंगे। तो आज हम बात करेंगे ये अगर ये जो लेआउट है, लेआउट अगर आप सही तरीके से इसका कनेक्ट कर देते हो, सही पे आप चेक कर लेते हो, तो सबसे पहले इसको जो आ, आ, तो आपका जो काम हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे। तो मैंने आप लोगों को एक जूम करके दिखा दूं दोस्तों, ये जो कनेक्टर है आप देख सकते हो, ये जो फाइव पिन का कनेक्टर है। तो सबसे पहले इसको आपको चेक करके भी दिखा दूं। और इसको चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर आपको बीप मोड पे लाना होगा, कंटिन्यूटी मोड पे। तो गाइस अगर आप अच्छी तरीके से देख सकते हो तो अब लेआउट आप दिख रहा हो दोस्तों, ये जो फाइव एक दो तीन चार पाँच जो पाँच नंबर एकदम एकदम क्लियर लेआउट दिखा रहा है। तो सबसे पहले अगर मैं इसको कंटिन्यूटी मोड पे रखा हूँ तो सबसे पहले नंबर वन पिन से आपको ये आपको इसका जो टीपी पे आपको कनेक्ट कर देना है। अगर इसका आप देख सकते हो इसके लाइन मतलब नंबर वन से टीपी इसका लाइन है, ये लाइन एकदम ओके है। और नंबर टू पे है प्लस डाटा प्लस, तो डाटा प्लस से ए टी पी अब देख सकते हो ये जो लाइन है ये लाइन ब्रेक है। और नंबर तीन पे एकदम ओके है। नंबर चार एकदम ओके है। और नंबर फाइव जो ग्राउंड आप कहीं से भी ग्राउंड कर सकते हो। तो मतलब आपका जो डाटा प्लस लाइन वो मिसिंग है और ये डाटा प्लस लाइन इधर से टीपी पे आते हैं। और इसके बाद अगर आप इसको सही में चेक करेंगे तो ये सबसे पहला जो कपलर कॉयल है इस कॉयल पे आ रहा है और सेकंड नंबर कॉयल पे नहीं बीप कर रहा है। आप देख सकते हो ये फर्स्ट नंबर कॉयल पे बीप कर रहा है और सेकंड नंबर कॉयल पे नहीं बीप कर रहा है। तो इसका सोल्यूशन क्या है, इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को बता दूंगी एक एक मिनट में। अगर आप अच्छी तरीके से देखेंगे तो ये जो लाइन दिखाई दे रहा है तो इस लाइन पे आपको काम करना है। एक दो तीन चार पाँच, तो लाइन पे काम करना है। तो सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से जंपर कर लेते हैं। तो गाइस सभी लाइन एकदम कनेक्टेड है, लेकिन दोस्तों ये डाटा प्लस का जो लाइन है, ये जो लाइन है ये लाइन ब्रेक है, तो आपको जंपर करना है। यहाँ से आपको इधर पे ए या टीपी पे एक, और टीपी के बाद ये जो आ, कपलर कॉयल है, कॉयल के इस सिरे पे आपको करना है जंपर। तो आइए करते हैं, करने के बाद इसका रिजल्ट क्या है मैं आप लोगों को साथ दिखाने वाला हूँ। तो आइए, तो गाइस आप देख सकते हो एक सिरा पे मैंने इसको एक सीसी पे मैंने जंपर कर दिया है। और इसके बाद आपको कहाँ पे जंपर करना है, ये है टीपी। लेकिन दोस्तों टीपी के बाद भी जो कपलर कॉयल है इस कॉयल पे आपको जंपर देना है। तो थोड़ा सा सबसे पहले इसको कर देना है थोड़ा सा पेस्ट या रजन, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं यूज़ करूँगा रजन। और इस पिन पे अच्छी तरीके से बीप नहीं आ रहा है तो इसका मतलब कनेक्शन इस पिन पे नहीं है। तो इसी तरह आपको इस पिन पे आपको करना है जंपर। तो आप देख सकते हो इस टीपी पे नहीं ना करने के नहीं करने करना है, इस आपको करना है इधर इस कॉयल पे करना है। अच्छी तरीके से आप एक कॉयल पे आपको करना है जंपर। तो गाइस अगर आप लोगों को दिखाई दे रहा है तो अच्छी तरीके से इस कॉयल पे मैंने कर दिया है जंपर। तो थोड़ा सा इसको जूम करता है, अब देख सकते हो इस कॉयल पे और इसके डाटा प्लस पे मैंने जंपर कर दिया है। और अभी देखते हैं इसको बैटरी store होगा या नहीं, तो थोड़ा सा आपके साथ ही देखते हैं, मतलब आपको दिखाते हैं इसको क्या रिजल्ट होने वाला है। तो आइए, जीरो था इसका जो बैटरी चार्ज, तो सबसे पहले इसको कर लेते हैं कनेक्ट। और इसके बाद अगर आ, आपके पास अगर सही हुआ है तो हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं।
अब देख सकते हो सेम फ़ोन है, तो एक नंबर हो गया है, एक वन परसेंट, और आपको दो दो भी देखने को मिलेंगे। तो गाइस मेरे हिसाब से अगर आप इसी तरह के समझ के काम करते हो ना तो हर काम आपका जो सही होने वाला है। तो ऑब्वियसली अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हो तो इस चैनल पे कर लीजिए सब्सक्राइब, और अगर।